कंगना रनौत ने स्वरा भासकर को दी शादी की बढ़ाई बोली शादी दिल से होनी चाहिए बाकी तो बॉल्वूर्ड एक्टरिस स्वरा भासकर ने सपा नेता फाहाद एहमस से शादी कर ली है स्वरा ने इस खास फल की कुछ तस्वीरे सोशल मीडिया पर शियर की है जिनमें कंगना रनौत ने उन्हें बढ़ाई देते हुए खूबसूरत नोट लिखा दरसल स्वरा भासकर ने अपनी तस्वीरों के साथ कैप्शन में लिखा था कम से कम ये मौजूद है और प्यार को एक मौका देता है प्यार करने का अधिकार अपना जीवन साथी चुनने का अधिकार शादी करने का अधिकार अजनसी का अधिकार ये एक विशेशा अधिकार नहीं होना चाहिए स्वराभासकर के टूइट पर कंगना ने शुपकामनाई लेते हुए लिखा आप दोनों खुश और बेस्ट दिख रहे हैं ये तो भगवान की कृपा है शादियां दिलों में होती है बाकी सब अबचारिक ताएं हैं स्वरा भासकर के ट्वीट पर कंगना ने जब शुपकाम नाई दी तो अन्य यूजर्स भी टिपपणी करने लगे, खुर्शित रब्बानी नाम के एक शक्स ने लिखा, कंगना का इतना शालीन अंदाग, अमेजिंग, एक ट्वीटर यूजर ने कहा, पॉजिटिव लोग अ अलग-अलग राजनुटी के कारण उन्होंने एक दूसरे से किनारा कर लिया, एक अन्य ने लिखा, अकाउंट के मिलंबन के बाद अब आप काफी बैलन्स दिखाई दे रही है, विदानशुर रावल नाम के एक यूजर ने लिखा, मुझे तो आपको भी देख ऐसा ही इंधाम से होना बाकी है, फहद ने खुद बताया कि शादी मार्श में होगी, सुरा ने ट्विटर पर एक छोटी सी मुवी शियर की है, जिसमें उनकी और फहद की लव स्टोरी के बारे में बताया गया है, कैसे वो मिले और अंत में कि दोनों ने एक दूसरे से प्यार हो ग ताकि बॉल्लूर हस्तियों से जुड़ी हर जरूरी खबर हम आपने पहुंचाते रहें